Hello everyone, welcome back to this channel. This is Supriyo sir. चलिए शुरू करते हैं नंबर सीरीज का पार्ट 2। इससे पहले हमने पार्ट 1 किया था, तो जिन्होंने भी पार्ट 1 नहीं देखा अभी तक वो पहले कंप्लीट कर लो, उसके बाद पार्ट 2 कंटिन्यू करो। पार्ट 1 में हमने लगभग 5 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए थे, तो इस बार पार्ट 2 में हम क्वेश्चन नंबर 6 से स्टार्ट करेंगे। Question number 6, find the wrong number in the series 3, 8, 15, 24, 34, 48, 63. Options are available. We have to find out the wrong number from that series. Okay, so let's start. If we, uh, see the difference between these two numbers, then we get, uh, 5. Okay, then next 8 और 15 का डिफरेंस क्या है? 7. 15 और 24 का डिफरेंस क्या है? वो है 9. तो लगभग हमें पहले मिला 5, देन 7, देन 9. तो इस बार क्या मिलना चाहिए? हिसाब से तो हमें 11 मिलना चाहिए। उसके बाद हमें जो भी पैटर्न आ रहा है उस हिसाब से बोल रहा हूँ, उसके बाद 13 मिलना चाहिए, उसके बाद 15। तो अब देखते हैं कि एक्चुअल में क्या है। एक्चुअल में यहाँ का डिफरेंस 10 है और यहाँ का डिफरेंस 14 है और यहाँ फिर से 15 है। तो प्रॉब्लम आ गया इस जगह पर। पैटर्न के हिसाब से ये दोनों आंसर आने चाहिए थे, लेकिन आ गया 10 और 14, एक में कम एक में एक ज़्यादा आ गया। तो दैट मीन्स इस नंबर पे अगर फोकस करें तो इसे अगर थोड़ा सा मॉडिफाई करें तो हमें ओरिजिनल वैल्यूज़ मिल जाएंगे। मीन्स इसी 34 को अगर 35 लिखा जाता तो यहाँ पर डिफरेंस जो है वो 11 आ जाता और यहाँ पर डिफरेंस जो है वो 13 आ जाता। दैट मीन्स इस पूरे सीरीज़ में यही वाला रॉन्ग आंसर है। क्लियर? तो यही होगा हमारा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question number 7, find the wrong number in the given series 8, 27, 125, 343, 1381. Options are available. We have to find out the wrong number. Let's start. ध्यान से देखा जाए तो ये जो 8 है ये 2 का क्यूब है, राइट? और ये जो 27 है ये 3 का क्यूब है, और ये वाला 5 का क्यूब है, ये 7 का क्यूब है और ये 11 का क्यूब होना चाहिए था, लेकिन ये नहीं है क्योंकि 11 का क्यूब का आंसर आता है 1331 और ये है 1381। तो फिर यही हमारा आंसर हुआ। अब तुम लोग ये बोल सकते हो कि 2 के बाद 3 आया, देन 5 आया, देन 7 आया, तो फिर 9 आना चाहिए था ना। 9 ना देख के मैं डायरेक्ट 11 क्यों लिख लिया मैंने?
अब पहली बात, ये जो आंसर है वन थ्री एट वन, इससे रिलेटेड नज़दीकी आंसर वन थ्री थ्री वन ही है। तो ये एक, आ, तरीका हुआ ढूंढ के निकालने का। दूसरा तरीका है प्राइम नंबर्स। देखो two then three then five then seven, ये सब प्राइम नंबर्स है। और इसके बाद अगर मैं नाइन नंबर को पिक करता हूँ तो वो वाला प्राइम नंबर नहीं, कंपोजिट नंबर है। तो सेवन के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है वो इलेवन है। तो उस हिसाब से भी हम इलेवन को पिक कर सकते हैं यहाँ। तो दो तरीके मिल गए। अब मैंने जो डिस्कस किया है प्राइम नंबर, प्राइम नंबर क्या होते हैं? प्राइम नंबर वो होते हैं जिनको सिर्फ दो ही नंबर से डिवाइड कर सकते हो, उनका दो ही फैक्टर्स होता है। एक है वन, हमेशा वन ही रहेगा, और दूसरा है वो नंबर खुद, ठीक है। दो ही फैक्टर्स रहेंगे प्राइम नंबर्स के, एक होगा वन और दूसरा है सेल्फ, वो नंबर खुद, जो भी नंबर लिखोगे। अब प्राइम नंबर्स के एग्जांपल्स यहाँ मौजूद ही है, two three five seven eleven. इन नंबर्स को सिर्फ वन से डिवाइड कर सकते हो या फिर वो नंबर खुद, जैसे कि टू को सिर्फ तुम वन से डिवाइड कर सकते हो और टू से डिवाइड कर सकते हो। थ्री को भी सेम वन से डिवाइड कर सकते हो और थ्री से डिवाइड कर सकते हो। क्लियर? तो आई होप ये प्राइम नंबर वाला कॉन्सेप्ट तुम्हें समझ में आ गया होगा। और ये जो पूरा सीरीज़ हमने यहाँ पर आ, किया है और इसे रॉन्ग ढूंढ के निकाला है, वो कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत हो, कहीं पर भी कोई डाउट हो, क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन में तो मेंशन कर ही सकते हो। तो फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है question number eight, eight fifteen twenty eight fifty three question mark one hundred and ninety nine, options are available. यहाँ पर हमें क्वेश्चन मार्क जो प्लेस है उस प्लेस पे कौन सा नंबर होगा वो फाइंड आउट करने हैं। तो फिर ढूंढ निकालने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर अगर फर्स्ट नंबर पे फोकस किया जाए, उससे उसको अगर टू से इंटू किया जाए, इंटू टू देन सिक्सटीन आता है, उसके बाद माइनस वन कर दे तो हमें फिफ्टीन मिल जाएंगे। और फिफ्टीन को अगर इंटू टू करेंगे तो थर्टी, थर्टी से माइनस टू करेंगे तो हमें ट्वेंटी एट मिल जाएंगे। ट्वेंटी से फिर से ट्वेंटी एट को इंटू टू करते हैं तो fifty six, fifty six minus three करेंगे तो हमें फिफ्टी थ्री मिल गए। देखो यहाँ पर एक पैटर्न बन गया है, into two into two into two, यानी कि हर बार इंटू टू हो रहा है तो यहाँ पर भी इंटू टू होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर देखो minus one minus two minus three, तो यहाँ पर क्या होगा minus four. So fifty three into two करेंगे तो हमें मिलेंगे one zero six. One zero six से फोर माइनस करेंगे तो हमें आंसर क्या मिलेंगे वन ज़ीरो टू, जो कि इस क्वेश्चन मार्क के जगह पे आएगा, राइट। अब आ, एक और स्टेप करके चेक कर लेते हैं। तो इस बार हमें फिर से इंटू टू करना है और माइनस फाइव करना है, तभी वन नाइन नाइन मिलेगा। चेक करके देखते हैं। One zero two into two किया जाएगा तो हमें मिलेंगे टू ज़ीरो फोर, राइट।
उससे माइनस फाइव करेंगे तो हमें ये 199 आंसर मिल जाएँगे। तो उस हिसाब से क्वेश्चन मार्क पे जो नंबर लिखा गया है वो एकदम सही है, जो कि हमारा आंसर है 102 मीन्स 102। आई होप ये वाला समझ में आया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 9, find out the wrong term in the series 2 3 4 4 6 8 9 12 16. Options are available, we have to find out the wrong number. Okay, let's start. ध्यान से अगर देखा जाए तो ये जो फर्स्ट नंबर है 2, ये रिलेट होना चाहिए इस नंबर से और ये रिलेट होना चाहिए इस नंबर से। ठीक वैसे ही 3 रिलेट होगा 6 से, मीन्स 3 इंटू टू सिक्स और 6 इंटू टू ट्वेल्व। ठीक वैसे ही 4 इंटू टू एट, एट इंटू टू सिक्सटीन, यानी कि हर बार इंटू टू होके डबल हो जाता है। तो ठीक वैसे ही फर्स्ट वाला जो है वहाँ पर भी सेम होना चाहिए था। तो फर्स्ट स्टेप तो अच्छे तरीके से कंप्लीट हो गया, टू इंटू टू फोर और फोर इंटू टू एट होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर 9 लिखा हुआ है। तो सिर्फ यही वाला मैच नहीं करता, बाकी सब सीक्वेंस मेंटेन कर रहे हैं। तो यहाँ पर यही जो नंबर है वो रॉन्ग है, मीन्स यही हमारा आंसर है। ओके, तो फिर आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 10. Find the wrong number in the series 7, 28, 63, 124, 215, 342, 511. Options are available. We have to find out the wrong number. Let's start. If we focus on the first number, then we can say that कि 2 cube minus 1 करेंगे तो हमें 7 मिल जाएगा, right? And 3 cube plus 1 करेंगे तो हमें 28 मिल जाएगा। 4 क्यूब माइनस 1 करेंगे तो 63, 5 क्यूब माइनस 1 करेंगे तो हमें मिल जाएगा 124, 6 क्यूब माइनस 1 करेंगे तो 215, 7 क्यूब माइनस 1 करेंगे तो 342 एंड 8 क्यूब माइनस 1 करेंगे तो 511। हर जगह क्यूब के बाद माइनस वन किया गया है, राइट? लेकिन ठीक यही जगह पर प्लस वन किया गया, तब जाके हमें आंसर मिला। दैट मीन्स ये वाला जो नंबर है यही रॉन्ग है यहाँ पर और यही हमारा आंसर है। आई होप तुम, तुमको ये वाला जो पैटर्न मैंने डिस्कस किया है वो समझ में आया होगा। अब ये, अ, लास्ट क्वेश्चन था इस पार्ट का, तो तुम लोग जल्द से जल्द ये सब अपने, अ, कॉपी में उठा लेना। अ, बहुत ही जल्दी पार्ट 3 भी आ जाएगा, तो उसके लिए प्रिपेयर रहो और ढेर सारा प्रैक्टिस करते रहो। That's all for today. See you again in the next part.